कोलकाता जॉक्टर मजर केस को लेकर पूरा देश सदमे में है एक और जहां कोलकाता समेट पूरे देश में नयाय की गुहार लगाते हुए विरोध प्रदर्शन जारी है तो वहीं दूसरी ओर राजनीतिक वार पलटवार भी जोरो पर है इसी कड़ी में बीजेपी ने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री मम्ता बनरजी पर जोरदार हमला बोलते हुए उनके स्तीफे की मांगी है कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलिज में महिला डॉक्टर के साथ हुए दुषकर्म और हत्या मामले पर भारतिय जनता पार्टी उग्रतेवर अपनाए हुए है बीज़पी के राश्रीय प्रवक्ता गौरव भातिया ने मम्ता बनरजी पर तीखा हमला करते हुए कहा कि एक मम्ता बनरजी है जिनका नाम आजकल सबने निर्मम्ता बनरजी रखा हुआ है ये अपराधियों के साथ खड़ी हो सकती है जो प्रिंसिपल था और उसकी जिम्मेदारी बनती थी सभी बच्चियों की रक्षा करे उसके खिलाफ कारवाई तो दूर की बात है उनको रिवोर्ड करती है ये एक महिला की अस्मिता को नश्ट करती है ये सम्विधान के प्रा प्रिंगाल की वो मुक्ष मंत्री हैं जिनके पास ग्रह मंत्राले भी है और उसके साथ ही स्वास्त मंत्राले भी है और आज ये प्रेस वारता का मुक्ष मकसद ये है इनसाफ इस्तीफा और इकबाल इनसाफ मिलेगा जो हमारी बहन है जिसके साथ जगन ने अपराद हुआ बलतकार हुआ और हत्या कर दी गई उसके परिवार को इस्तीफा देना चाहिए ममता बानर जी को और अभी प्रेस वारता में मैं आपके सामने जो बिंदू रखूँँगा ये प्रेस वारता हम दरूर कर रहे हैं लेकिन आज ये जंकता की आवाज है जो पच्चम मंगाल से लेके हर प्रदेश में जो आम नागरिक है जो महिलाए है जो डॉक्टर है जो अधिवक्ता है आज सब आक्रोशिद भी है अंदोलिद भी है सबसे पहले हमें ये कहते हुए कश्ट है that ममता बानर जी has become ममता दा डिस्ट्रॉयर तरह ममता बानर जी है जिनका दाम अब निर्ममता बानर जी रखा हुआ है सबने ये अपरादियों के साथ खड़ी हो सकती है जो फूर्व में प्रिंसिपल था जिसकी जिम्मेदारी बनती थी कि सभी बच्चियों को सभी बच्चों को जो डॉक्टर है उनकी रक्षा करे उसके खिलाफ कारवाई तो दूर की बात है उसको रिवोर्ड करती है यह उसके साथ खड़ी होती है और यह नश्ट क्या करती है यह नश्ट करती है एक महिला की अस्विता को नश्ट करती है यह सम्विदान के प्रावदानों को जिसकी इनों ने शबत लिए है कि मैं बचाऊंगी नश्ट यह करती है कानून का जो राज होना चाहिए उसको और नश्ट ये करती है जो तत्थ और साक्ष सबसे जरूरी है इस केस में उनको हमारी बेहन जिसके साथ ये जगन्या प्राद हुआ है आज सभी चैनल भी दिखा रहे थे कि कहना गलत नहीं होगा कि वो वीर थी उसने अपनी अस्पिता को बचाने के लिए संगर्च किया लेकिन मम्ता बनर जी का कानून का अडेंडा नदारत था मम्ता बनर जी दोश्यों के साथ खड़ी थी और मैंने जब कहा था इंसाफ पीड़ता बतक परिवार को इस्तीफा मम्ता बनर जी का और इकबाल कहा था इकबाल वर्दी का जिसको नश्ट करने वाली मम्ता दर डिस्ट्रॉयर फिर से हैं जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं और बड़ी जिम्मेदारी से एक नागरिक होने के नाते हमारी बेहन का भाई होने के नाते धारती जंता पार्टी का प्रवक्ता होने के नाते और एक वरिष्टा दिवक्ता होने के नाते ये सवाल मैं पूछता हूँ ये सवाल मेरे मुख से पूछे जा रहे हैं लेकिन ये पच्चिम मंगाल की जनता के सवाल है मंताबर जी जी सवाल नंबर वन आप से पूछा जाएगा क्यों आपको कहा जा रहा है डिस्ट्रॉयर ओफ एविडेंस हम सब जानते हैं कि जब कोई अपराद घटित होता है तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पहले 48 घंटे जिसको कहा जाता है गोल्डन 48 आर्ड ओफ इन्वेस्टिगेशन जिसमें आप प्रमार इखटे करते हैं साख्षी इखटे करते हैं और अगर रेप केस है मर्डर है तो जो भी ऐसे बेखती हैं जो दरिंदे हैं उनके हेर स्ट्रैंड बाल हो सकते हैं सीमें हो सकता है और भी तथे इखटे किया जा सकते हैं लेकिन देरी का मतलब यह होता है कि प्रोसिक्यूशन जो कि उस वक्त मम्ता बैनर जी क्योंकि ग्रहमंत्री थी पुलीस उनकी थी उनके तत्वधान में था उसको कमजोर करने किया प्रयास तो पहला सवाल यह है मम्ता बैनर जी आपका मुझे व्यक्तब पर याद है आपने कहा कुछ दिन बाद CBI को मैं जाट ट्रांसफर कर दूँगी अगर मगर जब ये जगन्य अपराद होने के बाद खबर आती है तुरित कारवाई करते हुए आपने तुरंथ CBI को ये इन्वेस्टिगेशन ट्रांसफर क्यों नहीं करी ये पहला सवाल है और हम सब को पता है लापरवाई ऐसी वैसी नहीं कलकता है कोट ने जाट ट्रांसफर करने के आदेश दिये और उसके बाद जाट ट्रांसफर हुई तो यहाँ पे मंतद र डिस्ट्रोयर ने जाट यो है वो ट्रांसफर भी नहीं करी दूसरी बात पच्चिम मंगाल की पुलिस आपके इशारे पर आपके आदेश पर जो मृतक पीड़ता का परिवार था उससे जूट क्यों बोल रही थी और मैं आपको दो प्रमार देता हूँ पहला कलकता हाई कोट का जो आदेश आया है विवेचना ट्रांसफर करते हुए उसमें ये बात पश्ट लिखी है और दूसरा प्रमार ये है ये कलका विक्तव्य है रतक पीड़ता की मा का और क्या कहा है सुनिये इसे और इसी लिए कह रहे हैं मंता दिस्ट्रॉयर ओफ एविडेंस पहले एक फोन आता है इस्पताल से तो बताया जाता है कि आपकी बेटी बिमार है वर्जिन नमबर वन फिर उसके बाद फोन काट दिया जाता है रतक पीड़ता का परिवार दुबारा फोन गुमाता है और उसके बाद उन्हें बताया जाता है कि आपकी बेटी ने आत्म हत्या कर ली है और यही कलकता है कोट के जज्ज्मेंट में भी लिखा है इसके बाद परिवार अस्पताल पहुचता है और चार घंटे तक करीब करीब जो पहला कॉल आया था उसके चार घंटे तक तीन घंटे इंतजार कराने के बाद उन्हें अपनी बेटी का जो पार्थिव शरीर है वो भी नहीं देखने को लिया जाता है ऐसा क्यों है यह जो तीन चार घंटे थे इसमें कौन से प्रमार जो है वो नश्ट किये जा रहे थे यह पूचा जाएगा और मैं एक वाक्य पढ़ दूँ जो उनका विक्तव है हमें शुकरवार को सुबा दस तिरपन बजे यह फोन आया जब हम वहाँ पहुँचे अस्पताल तो हमें उसे देखने को नहीं दिया गया हमें उसे तीन बजे देखने दिया गया और उसके बाद जो वर्णन है क्योंकि हमारी बेहन की अस्पता का सवाल है वो मैं आगे नहीं पढ़ रहा हूं और नहीं पढ़ रहा हूं क्योंकि यह दरिंदगी का प्रमाण है और कोई भाई यह शब्द क्यों एविडिन्स डिस्ट्रॉई किया तीसरा मुख्य बिंदू यह है कि जिस प्रिंसिपल को सस्पेंड करके एक्स्पेल करना चाहिए था उसको बारा घंटे में कलकत्ता में ही पुना पोस्ट किया जाता है और फिर से प्रकार लगाता है कलकत्ता है कोट चौत्री बड़ी बात जिस पर ध्यान देने वाली है और यह ब्रतक पीड़ता का परिवार कह रहा है कि हमें ऐसा प्रतीत होता है कि यह एक दरिंदे का क्रत्त नहीं है इसमें कई लोग शामिल हैं लेकिन जब तक यह विवेचना कलकत्ता पुलीस के पास थी करीब पांच से छे दिन गैंग रेप इस एसपेक्ट को इन्वेस्टिगेट नहीं किया उन्होंने और इसकी वज़ा क्या है यह भी पश्ट कर दे इसकी वज़ा यह है अरेश्ट हुई एक अगर गैंग रेप होगा तो अरेश्ट होंगी और भी ज़रूरी यह निवार है और अरेश्ट यह करना नहीं चाहते थे और इसी लिए गैंग रेप की पॉसिबिलिटी को भी इन्होंने इन्वेस्टिगेट करना उचित नहीं समझा है एक बड़ा सवाल और आएगा जब भलतकार के बाद खत्या कर दी जाती है तो पोस्ट मॉटम बहुती क्रूशल पीस ओफ एविडिन्स है पोस्ट मॉटम जो है कलकत्ता में कई हस्पताल है सरकारी भी है किसी और हस्पताल में नहीं कराया गया कि एक नूटरल टीम डॉक्टर्स की पोस्ट मॉटम करे आनन फानन में जल्द बाजी में वहीं पर कराया गया उस वक्ट प्रिंसिपल कौन था वही व्यक्ति था जिसने एफ आयर करना भी उचित नहीं समझा और कहा अननाचिरल डेथ है उसी की देखरेक में पोस्ट मॉटम होता है और बहुत पीड़ा से मर्यादा बनाए रखते हुए ज़्यादा तक्थ्यों में ना जाते हुए एक बाद जरूर उजागर करूंगा क्योंकि इसका असर होगा पंदरा इंजरी मार्क्स पंदरा इंजरी मार्क्स मिले रतक के शरीर से इसका मतलब इन ओल प्रॉबबिलिटी इपॉसिबिलिटी ऑफ गैंगरेप आज तो बी एक्स्ट्लॉड और टू डेर सो एमेल सीमन मिलता है जो ट्रांस विजाइनल के नाल था ब्रत का जो ब्रतक है उसका डेर सो एमेल अगेन पॉइंट्स आउट तो वर्ज गैंगरेप अब ये सारी बाते जो मैंने कही इसके बाद एकी निशकर्श निकलेगा और वो निशकर्श जो निकलेगा वो ये है कि मंता बैर्ड जी ने संविधान को तारतार करते हुए कोई ठोस कदम नहीं उठाया भलकि जो एविडेंस था उसको डिस्ट्रॉई करवाया इसी के साथ इस खबर में बस इतना ही इस खबर पर आपका क्या कहना है कमेंच में लिखकर जरूर बताएं देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी और लेटेस्ट अबडेट्स के लिए बढ़े रहें इंडिया पबलिक खबर के साथ हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाना बिलकुल न भूलें कानल को सब्सक्राइब यूलें और ले लेए के साथ हमारी यूट्यूब प्रताइब यूधिता बार लेएं झाल के साथ हमारी यूब लेएंच जरो बोग्यूब रहें